जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, ज़रूर बताइएगा। चलिए जी, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपसे शेयर करने आई हूँ। हमारे जीवन के अंदर हम बहुत सारे उपाय करते हैं, बहुत सारे टोटके करते हैं जिससे हम अपनी इच्छाओं की पूर्ति करना चाहते हैं। हमारे पुराणों के अंदर, हमारे शास्त्रों के अंदर बहुत सारी ऐसी विधियां बताई गई हैं, बहुत सारी ऐसी किताबें हैं जिसमें हमारे ईश्वर द्वारा हमें बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे उपाय बताए गए हैं जिससे हम अपने जीवन की मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। इसी के ऊपर आज के मॉडर्न ज़माने में कुछ नया बना और ये था law of attraction. Law of attraction ये मानता है कि ये यूनिवर्स जो है वो ऊर्जा से भरी हुई है। यहाँ पर इतनी ज़्यादा ऊर्जा है कि अगर हम चाहें तो हम उनसे अपनी कोई भी चीज़ पूर्ण करा सकते हैं और इसके लिए वो आपको अलग-अलग तरह से अलग-अलग टेक्निक्स बताते हैं। कुछ टेक्निक्स जिनका मेरे जीवन में बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा, जो मैंने अपने बच्चों को बताई, उनका उससे जीवन परिवर्तित हुआ, उनकी छोटी-छोटी समस्याएं दूर हुई, उनके जीवन में उसका बहुत गहरा प्रभाव आया। इन्हीं प्रभावों को आज आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ और आपके भी जीवन में आपकी मनोवांछित इच्छाएं पूर्ण हो उसके लिए आज आपको कुछ विशेष बताने जा रही हूँ। लेकिन उससे पहले आपको ये बता दूं कि मैं कौन हूँ। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूँकि आपकी सारथी हूँ इसीलिए आपको जीवन का सार देने चली आती हूँ। low of attraction से हमने लगभग 5 लाख बच्चों की जिंदगियों में परिवर्तन आते हुए देखा है और छोटी-छोटी चीज़ें, बहुत बड़ी-बड़ी ख्वाहिशें नहीं, बहुत छोटी-छोटी चीज़ों को भी पूरा होते देखा है। बड़ी-बड़ी तो ना जाने कितनी चीज़ें मेरे ठाकुर जी ने उनकी बदल के रख ही दी। low of attraction का पहला सिद्धांत काम करता है, वो कहते हैं कि आपके मन में जो भी चीज़ है उसे आप अपने मुताबिक लिखना चालू करिए। इस technique में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, 3 6 9, 5 इंटू फिफ्टी फाइव, 2 इंटू ट्वेंटी टू और भी बहुत सारी। लिखना मतलब आप जो भी चाह रहे हैं आप उसको लिखिए ज़रूर। 3 6 9 के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था जो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। आप जब भी किसी चीज़ की कल्पना करते हैं, जब भी आप किसी चीज़ को पाना चाहते हैं, उस चीज़ को आप उस हिसाब से लिखिए जैसा आप उसे देखते हैं। जैसे सपोज मैं ये देखती हूँ कि मेरे ठाकुर जी का बहुत बड़ा मंदिर निर्माण हो गया, मुझे लगातार 11 दिन तक एक पेपर के ऊपर इस बात को यही कहकर लिख देना है, मेरे ठाकुर जी का मंदिर निर्माण हो गया, ये बहुत ही भव्य और सुंदर मंदिर बना है। इस मंदिर के अंदर ठाकुर जी की विशेष कृपा है। इस मंदिर में आने वाला हर भक्त ठाकुर जी से अपनी झोलियां भरवाकर आशीर्वाद पाकर जाता है। ऐसा मुझे दिन में कम से कम 55 बार लिख देना है और ये मुझे 11 दिन तक लिखना है। हालांकि फाइव इंटू फिफ्टी फाइव ऐसा नहीं कहता, लेकिन ये मेरे बताने का तरीका है जो मैंने अपने बच्चों से करवाया है। आप ऐसा एक कॉपी में लिखना स्टार्ट कर दीजिए। 11 दिन के बाद आप इन पेपर्स को फोल्ड करिए, इसके ऊपर 5 मोर पंख लगाइए और जाकर आप इसे ठाकुर जी के मंदिर में चढ़ाइए। आपकी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है, वो आपको वैसे ही लिखनी है जैसे आप चाहते हैं। जैसे आप किसी से प्यार करते हैं तो आप लिखेंगे मैं और वो एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं, हमारी शादी बहुत अच्छे से हो गई, हमारी शादी से सब लोग बहुत खुश हैं, हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छे से चल रही है, हमारी ज़िंदगी के अंदर अब कोई भी दुख दर्द नहीं है। एवरीथिंग इज पॉजिटिव. आप जैसा सोचते हैं ना, low of attraction कहता है, वैसा ही आपके साथ होता है। आप जैसी चीज़ों को मैनिफेस्ट करते हैं, यूनिवर्स आपको वही सारी चीज़ें प्रोवाइड कर देता है। अगर आप नेगेटिव सोचना स्टार्ट हो जाते हैं तो वो आपको नेगेटिव देता है, अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं तो वो आपको पॉजिटिव देता है। तो हमारा क्या जा रहा है, सोचना ही तो है। अच्छी चीज़ें सोचिए, पॉजिटिव चीज़ें सोचिए, इससे 3 आपके फ़ायदे होंगे। पहला, जब आप ये चीज़ लिखेंगे तो आपका एक संपर्क बनेगा आपके यूनिवर्स के साथ और वो चीज़ें वहाँ तक बिना आपके पहुँचाए ही पहुँच जाती हैं। दूसरी चीज़, जब आप लिखते हैं ना तो वो चीज़ कहीं ना कहीं आपके मन, आपके सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाती है। ये एक पॉजिटिविटी जब हमारी बॉडी गेन कर लेती है तो हमें वैसा ही देना चालू कर देती है। कहते हैं ना, कहावतों में लिखा है कि जैसा बोएगा वैसा ही पाएगा। तो बस ये उसी technique पर आधारित है। उन्हीं चीज़ों को हम सिर्फ एक यथार्थ में करने की कोशिश करते हैं। दूसरी technique इसके अंदर होती है वाटर technique, जिसके अंदर आप जो भी चाहते हैं आप उसको पानी से बोल दीजिए, पानी पर बोल दीजिए, पानी से बोल दीजिए, जो चाहे वो आप इसके अंदर अपना सकते हैं। जैसे कि मेरे अंदर कोई बात चल रही है, मुझे एक बहुत अच्छा घर लेना है, तो मैं पानी को हाथ में लेकर 11 बार बोलूँगी, मेरा एक बहुत अच्छा घर बन गया है, मेरा घर बहुत सुंदर है, मेरा घर 500 गज में बना है, मेरा ये सपना कब से मैं देख रही थी अब पूरा हो गया है। इसी तरीके से आपका भी सपना होगा, मैं विदेश चला गया हूँ, मैं लंदन पहुँच गया हूँ, मैं अमेरिका पहुँच गया हूँ, मैं यहाँ पर बहुत खुश हूँ, मैं यहाँ बहुत अच्छी से रह रहा हूँ।
आप जो भी अपने जीवन में होता देखना चाहते हैं, जो आप अपना कल, अपना भविष्य देख रहे हैं, वो आपको पानी के सामने बोल देना है और इस पानी को आपको अपने घर के किसी पौधे में डाल देना है। वैसे तो ये क्रिया 5 दिन तक करनी चाहिए, लेकिन मैं आपको हर चीज़ 11 दिन करने के लिए बोलती हूँ। इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है। 11 का और हमारी मनवांछित इच्छाओं के पूर्ण होने का एक बहुत गहरा संबंध है। ये संबंध होता है हमारे कुंडली के 11वें भाव से, जिसे लाभ का भाव भी कहते हैं, जिसे इच्छा पूर्ति का घर भी कहते हैं। इसीलिए मैं आपको बार-बार हर चीज़ 11 दिन कम से कम करने के लिए बोलती हूँ। ज़रूर करिए ये चीज़। अगर आपके जीवन के अंदर कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है, जैसे आपको नींद नहीं आ रही है, कोई शत्रु आपको परेशान कर रहा है, किसी व्यक्ति की वजह से आप परेशान हैं, कोई आपकी लाइफ के अंदर बिना मतलब आ गया है, कोई आपके और आपके प्रेम के बीच में आकर खड़ा हो गया है, तो आपको क्या करना है, आपको एक पानी का ग्लास ले लेना। और ग्लास कैसा लेंगे, कांच का लेंगे। पिछली वाले में भी आपको कांच का ही ग्लास लेना है और अभी भी आपको कांच का ही ग्लास ले लेना है। इस ग्लास पर आप ब्लैक कलर के पेन से या मार्कर से लिख देंगे नंबर 7 और उसके बाद आप उस चीज़ को रिमूव होने के लिए अपनी लाइफ से कहेंगे, मेरी लाइफ की ये चीज़ रिमूव हो जाए, मेरे बीच में से ये पर्सन चला जाए, मेरा ये शत्रु शांत हो जाए, ये व्यक्ति मुझे परेशान ना करे। आप पानी से बोलेंगे ये बात। रात्रि में ये क्रिया करनी है और उसके बाद आपको रात्रि में ही जाकर ये पानी किसी ऐसे पौधे में डाल देना है जो कांटेदार वृक्ष हो। घर के बाहर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। घर में लाकर आपको इस ग्लास के अंदर वापस से पानी रखकर पूरी रात छोड़ देना है। अगले दिन सुबह आपको ये जल ले जाकर फिर उसी कांटेदार वृक्ष में डाल देना है और ग्लास को लाकर साफ कर देना है। अगले दिन फिर आपको यही प्रक्रिया फिर दोहरानी है, वापस से नंबर लिखना है, वापस से ये काम करना है। थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन आप देखेंगे बहुत सरलतापूर्वक आपकी ये चीज़ें होती चली जाएंगी। कुछ मेरे बच्चे यहाँ पर ऐसे हैं जो विदेश में रहते हैं, वो मुझसे कहेंगे कि ये पॉसिबल नहीं है कि हम पौधे में डाल दें, तो आप ऐसी जगह ये पानी जाकर डाल दीजिए जो थोड़ा आपके घर के बाहर हो और गंदी जगह हो, जहाँ पर वेस्टेज पड़ा रहता हो, जहाँ पे गंदगी इकट्ठी होती हो, वहाँ जाकर डाल दीजिए। फिर देखिए इसका आपकी लाइफ के ऊपर इम्पैक्ट कितनी जल्दी आता है। 11 दिन आप इस क्रिया को दोहराएंगे। वैसे तो मैं आपको जो तीसरी क्रिया बताने जा रही हूँ वो है पिल्लो की।
आपके सोने वाले तकिए की। आपका उससे एक बहुत गहरा रिश्ता होता है और सोते समय हम जो भी चीज़ कहते हैं, जो भी चीज़ बोलते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें हमारी यूनिवर्स तक ज़रूर पहुंच जाती हैं। हमारा सबकॉन्शियस माइंड उस समय एक्टिव हो जाता है। तो सोने से पहले आप जब भी कोई बात कहेंगे तो वो चीज़ आपकी यूनिवर्स तक ज़रूर पहुंच जाएगी। इसीलिए रात के 11:11 पर विश मांगना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है और ऐसा कहते हैं कि उस समय मांगी हुई विश ज़रूर पूरी हो जाती है। पर क्या आप ये जानते हैं कि कभी-कभी आप जब अपने घर के अंदर ये क्रियाएं कर रहे होते हैं तब वहाँ पर कुछ ऐसी सुप्रीम पावर होती है, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो उन चीज़ों को तुरंत सुन लेती है। आपके इर्द गिर्द यूनिवर्स की वो एनर्जीज सर्कुलेट होती हैं जो उन चीज़ों को तुरंत आपसे ले लेती है। इसीलिए जो मैं अब आपको थेरेपी बताने जा रही हूँ वो आपको रात्रि में करनी है और अपने पिलो को बोल के करनी है, है ना। आप सोने से पहले अपने पिलो को अपनी विश 3 बार बोलिए, जो भी आपकी विश है, जो आप पूरा करना चाहते हैं। मैं एक अच्छी नौकरी चाहती हूँ, मैं इस लड़के से शादी करना चाहती हूँ, मैं अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती हूँ और मैं चाहती हूँ वो भी मुझसे प्यार करें। अपने पिलो को ये चीज़ आप 3 बार बोलिए और सो जाइए। ये क्रिया आप 11 दिन तक करेंगे। दूसरी इसी चीज़ में एक चीज़ होती है, आप अपने पिलो के नीचे एक वाइट पेपर पर ब्लू पेन से अपनी विश लिखकर रख दीजिए। 11 दिन तक वो विश रखे रहने दीजिए। 11 दिन बाद ले जाकर आप किसी कच्ची जगह पर उसको गड्ढा कर कर गाड़ दीजिए। इसी प्रकार आप अपने पिलो के नीचे कुछ सामान भी रख सकते हैं, जैसे कि आप कपूर रख सकते हैं, किसी लाल कपड़े में बांधकर कपूर रख दीजिए और अपनी विश बोल दीजिए। 11 दिन बाद आप इस कपूर को, अच्छा खासा कपूर रखिएगा वरना वो उड़ जाता है। 11 दिन बाद जो बचा हुआ कपूर हो ना, उसको आप ले जाकर किसी खुली जगह पर जला दीजिए। कपड़ा आप किसी पेड़ के नीचे छोड़ आइए, बहती हुई नदी हो तो उसमें प्रवाह कर दीजिए। इसी प्रकार से हमारे शास्त्रों अनुसार बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको अपने पिलो के नीचे रखने से हमारी बहुत सारी इच्छाएं तुरंत पूर्ण हो जाती हैं, हमारे ग्रह शांत हो जाते हैं। देखिए, हम ऐसा मानते हैं कि हमारी जो इच्छा पूर्ण करने वाले ग्रह होते हैं, अगर ये हमारा सहयोग करें तो हम जीवन में कुछ भी पा सकते हैं। यहाँ पर ऐसा कहा जाता है कि यूनिवर्स आपकी चीज़ें पूरी करता है और हम ऐसा कहते हैं कि आपके भाग्य को जागृत करने वाले जो आपके ग्रह होते हैं वो अगर आपका सपोर्ट कर दे तो आप जीवन में जो चाहें वो प्राप्त कर सकते हैं।
तो हम आपको नौ ग्रह देते हैं जो आपकी हर एक मनोकामना को पूर्ण करने का कार्य करते हैं। आज का जो मेरा वीडियो था ये law of attraction के कुछ नियमों पर था। अब मैं आपको जो अगला वीडियो दूंगी वो मैं आपके ग्रहों द्वारा आपकी इच्छा पूर्ति करने का दूंगी। कैसा लगता है आपको हमारा वीडियो, कितनी हेल्प मिलती है आपको हमारे वीडियो से, ज़रूर कमेंट्स में बताया करिए। लव you मेरी जान, आप लोगों की ज़िंदगी की सारी ख्वाहिशें पूरी हों, आप जो भी चाहें मेरे गोविंद देव जी महाराज आपकी हर इच्छा को पूर्ण करें। बस इसी अभिलाषा के साथ आज के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने सारथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।